Hello friends and dear students, आज हम डिस्कस करेंगे propofol, जो कि एक एनेस्थेटिक एजेंट है और हमारे pharmaceutical chemistry diploma in pharmacy first year new syllabus में एनेस्थेटिक्स ड्रग्स के कैटेगरी के अंदर देखने को मिलती है। इस वीडियो में हम लोग propofol का chemistry, structure, properties, stability, storage, formulations, uses इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके chemistry और structure की। तो जो हमारा propofol है उसको हम कह सकते हैं कि वो एक आ, फिनॉल का डेरिवेटिव है। फिनॉल क्या होते हैं? बेंजीन रिंग के ऊपर अगर OH ग्रुप लगा हो तो ऐसे कंपाउंड को हम क्या कहते हैं? फिनॉल कहते हैं। और क्योंकि OH ग्रुप बड़ा ग्रुप है इसीलिए नंबरिंग जो है हमेशा OH ग्रुप वाले कार्बन से की जाती है, जिसे हम वन टू थ्री फोर five six कह सकते हैं। अब जब किसी बेंजीन रिंग के ऊपर एक कोई सब्स्टिट्यूशन लग जाता है तो उसके दोनों बगल वाली पोजीशंस को हम क्या कहते हैं? ऑर्थो पोजीशंस। उसके दूर वाली पोजीशन को क्या कहते हैं? मेटा। और सबसे दूर वाली को क्या कहते हैं? पैरा पोजीशंस। तो यहाँ पर ये जो दूसरी और छठवें नंबर की पोजीशन है इसे आप ऑर्थो पोजीशन भी बोल सकते हो। इन दोनों जगहों पर जो हाइड्रोजन्स हैं, इन हाइड्रोजन्स को अगर आइसोप्रोपाइल ग्रुप से सब्स्टिट्यूट कर दिया जाए, दोनों को ही, दूसरे पोजीशन को भी और छठवें पोजीशन को, तो हम या कह सकते हैं दोनों ऑर्थो पोजीशन को अगर सब्स्टिट्यूट कर दिया जाए आइसोप्रोपाइल ग्रुप से, तो जो ड्रग बन के आती है, जो structure बन के आता है, उसी को हम क्या कहते हैं? propofol. तो देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, आइसोप्रोपाइल ग्रुप क्या होता है? प्रोपाइल मतलब होते हैं तीन कार्बन की चेन, लेकिन दूसरे नंबर के कार्बन पर अगर ये जुड़े, दूसरा कार्बन जो है वो अगर अटैच होता है का, क्या नाम है यहाँ के कार्बन से, तो इस ग्रुप को हम क्या कहेंगे? आइसो आइसोप्रोपाइल ग्रुप। तो ये आइसोप्रोपाइल ग्रुप इधर भी लगा हुआ है, आइसोप्रोपाइल ग्रुप इधर भी लगा हुआ है, तो इसे हम क्या कह रहे हैं? propofol. हम ये भी कह सकते हैं, क्योंकि कई बार सिंथेसिस में इस तरीके से किया जा सकता है कि ये one three di isopropyl benzene का डेरिवेटिव है। तो हम कह रहे हैं कि जो one three di isopropyl benzene है, यानी बेंजीन रिंग में पहले और तीसरे नंबर के कार्बन पे आइसोप्रोपाइल, सेम चीज आइसोप्रोपाइल ग्रुप यहाँ पे भी लगा हुआ है, लेकिन इसके दूसरे नंबर के कार्बन के को, सॉरी, दूसरे नंबर के कार्बन पे जो हाइड्रोजन लगा है उसको अगर हम हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ रिप्लेस कर दें तो भी हमें क्या प्राप्त हो जाता है? propofol. बस याद रखना है कि जब ये one three di isopropyl benzene था तब नंबरिंग इसकी वन टू थ्री, क्योंकि इधर से कर रहे हैं, चाहे इधर से करिए चाहे इधर से करिए, दोनों सेम ही होगा, लेकिन एक के बाद दूसरा पड़ेगा, तो वन टू थ्री यानी कि दोनों ग्रुप जो है वो पास पड़े, तो वन टू थ्री इस तरीके से बोल रहे थे। और दूसरे नंबर पे हमने क्या कहा कि हाइड्रोजन को हटा करके हाइड्रोक्सी, लेकिन जैसे ही हाइड्रोक्सी आप लगाओगे तो आईयूपीएसी nomenclature में हाइड्रोक्सी ग्रुप जो होता है वो बड़ा होता है, इसीलिए नंबरिंग इसकी फिर यहाँ से शुरू होने लगती है वन टू थ्री फोर five six. आप इधर से भी करेंगे तो one two three four five six same चीज़ बनेगी, कोई अंतर नहीं है, क्योंकि ये दोनों ग्रुप क्या लगे हुए हैं, सेम लगे हुए हैं। तो ये हो गया हमारा प्रो, propofol का structure. अब बात करते हैं आईयूपीएसी nomenclature की, तो ठीक इसी structure को ध्यान में रखते हुए हम लोग इसका नाम लिख सकते हैं। इसे हम कह सकते हैं टू सिक्स, दूसरे और छठवें नंबर पे डाई, क्योंकि दो लगे हुए हैं इसलिए di word, propane two yl. Propane two yl क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि वन टू थ्री दूसरे नंबर के कार्बन से ये जुड़ा हुआ है, इसीलिए ये इस इसकी पोजीशन को दिखाने के लिए यहाँ पर टू आइल का प्रयोग किया गया, that is propane two yl और फिनॉल, क्योंकि ये पूरा का पूरा ग्रुप जो है वो फिनॉल है, तो इसीलिए हम लोग इसे बोल रहे हैं two six di propane two yl phenol, जो कि इसका आईयूपीएसी nomenclature है। इसको नॉर्म, आम बोलचाल की भाषा में या नॉर्मल भी इसको हम कह सकते हैं, इसी तरीके से कहेंगे टू सिक्स दूसरे और छठवें नंबर पे डाई आइसोप्रोपाइल, क्योंकि आइसोप्रोपाइल है ये ग्रुप, तो इसे हम बोल रहे हैं di isopropyl. Isopropyl is a common name and two propane yl जो है ये आईयूपीएसी nomenclature है। तो डाई आइसोप्रोपाइल फिनॉल हम इसे बोल सकते हैं। एक नाम इसका और काफ़ी फेमस है, that is डाइसोप्रोफल। तो डाइसोप्रोफल के नाम से भी इसको हम लोग डालते हैं, जानते हैं। तो ये सब इसके नाम हैं। अब बात करते हैं properties की। तो एक चीज़ हमें याद रखनी है कि ज़्यादातर समय पे हम जब स्टेट की बात करते हैं तो हम सीधे लिख देते हैं पाउडर, है ना, ज़्यादातर जगह क्रिस्टलाइन पाउडर है या फाइन पाउडर है, ऐसी बात लिख देते हैं। लेकिन यहाँ पर याद रखिएगा कि जो आपका जो propofol है वो एनेस्थेटिक एजेंट है, और एनेस्थेटिक एजेंट के साथ साथ ये एक इंजेक्शन के द्वारा दिया जाने वाला आईवी इंजेक्शन के रूप में इसको हम देते हैं। तो इंजेक्शन के फॉर्मेट में देते हैं सीधे सीधे, तो ये एक लिक्विड प्रिपरेशन में हमें देखने को मिलता है। तो इसका जो फिजिकल स्टेट है वो क्या है, क्लियर लिक्विड है, ये लिक्विड के फॉर्मेट में हमें देखने को मिलता है। कलर की बात करें तो जनरली ये कलरलेस या फिर बहुत ही हल्का सा येलोइश कलर लिए हुए लिक्विड होता है। ऑर्डर की बात करें तो जनरली इसमें कोई ऑर्डर नहीं होता। ये अच्छी बात है कि इसका इंजेक्शन आप जब ले रहे हो तो या कोई व्यक्ति को जब दिया जा रहा हो तो उसे किसी प्रकार की कोई खुशबू या बदबू इसमें देखने को नहीं मिलती। ये एक लिक्विड है इसीलिए, और ये इंजेक्शन में दिया जाता है इसीलिए यहाँ पे टेस्ट नहीं लिखना है, कोई टेस्ट मत लिखने की कोशिश करिएगा, क्योंकि इंजेक्शन से जब आप दे रहे हैं तो टेस्ट लेने की कोई आवश्यकता आपको नहीं है, पहली चीज़। दूसरा, बीपी जो बॉइलिंग पॉइंट है इसका वो है करीब दो सौ छप्पन, two fifty six degree Celsius. Solubility की बात करें, सॉल्युबिलिटी की जगह यहाँ पे मिसिबिलिटी भी लिखा जा सकता था, क्योंकि ये लिक्विड है तो लिक्विड मिसिबल या इनमिसिबल होते हैं। तो जो हमारा, अ, वाटर के अंदर तो ये काफ़ी कम सॉल्युबल है या मिसिबल है, वाटर से उतनी अच्छ-, अच्छे तरीके से नहीं घुलता मिलता, लेकिन अल्कोहल, टॉल्विन और हेक्सेन में अच्छे तरीके से मिसिबल होता है, अच्छे तरीके से सॉल्युबल अच्छे होता है या अच्छे तरीके से घुल जाता है। ठीक है, तो ये हो गई इसकी properties. हाँ, स्टेबिलिटी और स्टोरेज की बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि जब ये ऑक्सीजन या एयर के प्रेजेंस में आता है, जब एयर से जुड़ता है तो यहाँ पर इसका ऑक्सीडेटिव डिग्रेडेशन हो जाता है। साथ ही साथ अगर लाइट के प्रेजेंस में आए तब भी इसका डिग्रेडेशन होता है, यानी ये अपनी properties या केमिकल properties को क्या कर देता है, छोड़ देता है। तो डिग्रेडेशन होगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा इसका अगर एयर या ऑक्सीजन के प्रेजेंस में आता है। तो जब इसको स्टोर करते हैं आप तो well close air tight container में करना है ताकि किसी तरीके से एयर उसके अंदर ना पहुंचे। दूसरी चीज़, एक चीज़ और ध्यान रखना है कि लाइट से प्रोटेक्शन करना है, और जब इसकी पैकिंग की जाती है तो साथ ही साथ नाइट्रोजन गैस या इनर्ट गैस जो है वो वायल के अंदर भरी जाती है, उसमें ऑक्सीजन या एयर का बिल्कुल भी नामो निशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में इसका ऑक्सीडेटिव डिग्रेडेशन हो जाता है। तो नाइट्रोजन या कोई भी इनर्ट गैस के प्रेजेंस में ही इसकी पैकिंग करते हैं, स्टोरेज इसका करते हैं। ये चीज़ हमको बहुत ही, अ, साधारण तरीके से ध्यान रखने वाली बात है।
अब बात करते हैं uses की। ये एक इंट्रावेनस जनरल आपका एनेस्थेटिक एजेंट है। आईवी इंजेक्शंस के फॉर्मेट में इसको दिया जाता है और एनेस्थीसिया कॉज करने के लिए, यानी जनरल एनेस्थेटिक्स के रूप में जनरली इसका प्रयोग करते हैं ताकि वो व्यक्ति को हर प्रकार की सेंसेशन से मुक्ति मिले थोड़ी देर के लिए, वो सो जाए और उसको किसी भी प्रकार का कोई पेन या कोई जो स्टिमुलस है वो उसको पता न चले। इसका फॉर्म जो इसका जो हम लोग फॉर्मुलेशन तैयार करते हैं वो इंट्रावेनस इंडक्शन ऑफ सिडेशन, यानी कि शांत करने के लिए किसी व्यक्ति को, या फिर हिप्नोसिस यानी नींद लाने के लिए किया जाता है ड्यूरिंग द एनेस्थीसिया प्रोसेस। जब हम एनेस्थीसिया कर रहे हों तो वो पूरी तरीके से सीएनएस को डिप्रेस कर देता है, जिसकी वजह से व्यक्ति को नींद आने लगती है, वो काम हो जाता है, वो शांत हो जाता है, हर तरीके के एक्साइटमेंट उससे क्या हो जाती है, दूर हो जाती है। नेक्स्ट बात करें तो ये बहुत ही छोटी सर्जरीज या छोटे प्रोसीजर्स में इसका प्रयोग करते हैं, आज भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, यूएसए वगैरह में बहुत ज़्यादा इसका प्रयोग किया जाता है छोटी आ, समय के लिए ही, क्योंकि छोटा किस लिए, क्योंकि इसका जो ऑनसेट है यानी ये बहुत जल्दी अपना एक्शन शुरू करता है और बहुत कम देर तक ही इसका एक्शन रहता है। शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होने की वजह से इसे हम लोग शॉर्ट सर्जरीज में ही प्रयोग करते हैं, ज़्यादा लंबी सर्जरी करनी हो तब इस ड्रग का प्रयोग जो है वो नहीं किया जाता। फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस की बात करें तो मैंने आपको कई बार बता दिया कि ये जनरली जो है इंजेक्शन के फॉर्म में मिलता है, फिर भी अगर इंजेक्शन को भी देखा जाए तो कुछ चीज़ें मिला करके इसको हम लोग इंजेक्ट इंजेक्टेबल इमल्सन्स के फॉर्मेट में यूएसपी यूनाइटेड स्टेट्स फार्माकोपिया और ब्रिटिश फार्माकोपिया में देखने को मिलता है। और ये इंजेक्शन जो होते हैं वो आईवी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए यानी इंट्रावेनस एडमिनिस्ट्रेशन में इसका प्रयोग किया जाता है या फॉर्मुलेशन इस प्रकार से इसका किया जाता है। मार्केटेड ब्रांड नेम्स की बात करें तो काफ़ी सारे ब्रांड्स जो हैं वो अवेलेबल हैं अच्छी कंपनियों के जो कि आपके आसपास अवेलेबल हैं। एक है आपका सबसे पहले इसमें सेलोफॉल जो कि इंजेक्शन के फॉर्मेट में हमें देखने को मिलता है, थेमिस फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड इसको बनाती है। दूसरा है हमारा से, सेटिफॉल जो कि इंजेक्शन के फॉर्मेट में है, Nicholas Piramal India private limited इसको बनाती है। और अगला है हमारा फेरसोफॉल जो कि इंजेक्शन के फॉर्मेट में आता है, फ्रांसिस कार्बी नाम की कंपनी इसको बनाती है। नियॉन लैब लिमिटेड जो है इसे नियोरॉफ इंजेक्शन के फॉर्मेट में बनाती है। और प्रोपो वैन इंजेक्शन के फॉर्मेट में Bharat serums and vaccine limited जो कि वैक्सीनेशन का भी प्रोडक्शन इस समय कर रही है, ये कंपनी इसको बनाती है और मार्केट में इसको उतारती है इंजेक्शन के फॉर्मेट में। तो जनरली ये इंजेक्शन के फॉर्मेट में ही मिलता है और ये सारे के सारे जो हैं वो ब्रांड नेम्स हैं जो कि आपके आसपास इजीली अवेलेबल हैं या हॉस्पिटल्स में अवेलेबल है फॉर द जहाँ पर एनेस्थीसिया की आवश्यकता पड़ती हो उस जगह पे अवेलेबल है। ऐसे नहीं कि हर दुकान पे मिलेगा क्योंकि एनेस्थेटिक एजेंट है तो ये एनेस्थीसिया डॉक्टर्स के प्रेजेंस में ही इसका प्रयोग जो है वो किया जाता है। तो इसी के साथ एनेस्थीसिया का जो आपका पोर्शन है उसके जितनी भी ड्रग्स हैं या एनेस्थीसिया क्या होता है इसको हम लोगों ने ख़त्म कर लिया है और आगे का जो सिलेबस है वो हम चलाएंगे। इससे रिलेटेड कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम लोग आंसर करने की कोशिश करेंगे। आपके लिए हम लोगों ने एक ऐप जो है वो लॉन्च किया है doctor P K S, doctor M P S classes के नाम से, जो कि गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। उस पर भी हम लोग काफ़ी चीज़ें अपलोड अपडेट कर रहे हैं और उसको आप लोग देखिए, उसमें जो आपके पॉजिटिव नेगेटिव कमेंट्स हैं वो भी आप हम लोग को बताइए। वहाँ से आप हमसे चैट भी कर सकते हैं और उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।